Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट के एक Latest judgment के बारे में, जहां पर सवाल ये था कि क्या किसी दुकान के खिलाफ जब एफआईआर दर्ज हो जाती है तो उस दुकान का लाइसेंस रद्द किया जा सकता है या फिर नहीं। तो वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपने एक Latest judgment में ये कहा है कि अगर एफआईआर दर्ज हो जाती है और साथ-साथ कोई क्रिमिनल केस कोर्ट में पेंडिंग है तो उचित मूल्य की दुकान के लाइसेंस को रद्द करने का आधार नहीं बन जाता है। इस केस की सुनवाई जस्टिस नीरज तिवारी की बेंच कर रही थी। आज हम बात कर रहे हैं case Jagdamba Prasad versus state of UP and another case के बारे में। यहाँ पर जगदम्बा प्रसाद की रिट याचिका पर कोर्ट सुनवाई कर रही थी और उन्होंने दावा किया था कि उनकी उचित मूल्य की दुकान के लिए उनका लाइसेंस उपमंडल मजिस्ट्रेट मेजा इलाहाबाद के द्वारा अक्टूबर 2017 में रद्द कर दिया गया था, क्योंकि उनके खिलाफ एक आपराधिक मामला दर्ज किया गया था। याचिकाकर्ता ने कोर्ट के सामने ये भी दावा किया था कि आज तक याचिकाकर्ता के खिलाफ कोई भी जांच या फिर कोई भी प्रोसेस स्टार्ट नहीं किया गया है, या फिर यूं कहिए कि कोई मामला पेंडिंग भी नहीं है। याचिकाकर्ता ने ये भी कहा कि अगस्त 2002 के शासनादेश के तहत लाइसेंस होने के बाद आपराधिक मामला दर्ज होने पर उचित मूल्य की दुकान का लाइसेंस रद्द करने का कोई प्रोविजन नहीं है। शुरुआत में कोर्ट ने कहा कि Anil Kumar Dubey versus UP state और अनदर केस में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यह माना है कि केवल आपराधिक मामले या फिर आरोप पत्र दाखिल होने पर उचित मूल्य की दुकान का लाइसेंस रद्द करने योग्य नहीं होता है। तो इस तरह से इस मामले का निस्तारण करते हुए जस्टिस नीरज तिवारी की बेंच ने कहा कि सिर्फ एफआईआर दर्ज होना या फिर कोई आपराधिक मामला पेंडिंग होने की वजह से किसी की दुकान का लाइसेंस रद्द नहीं किया जा सकता। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।